की कि नमस्कार दोस्तों इस चैनल्स का बहुत बहुत स्वाकत हैं आज फिर आपके लिए ब्हुत Хजं जानकरी में लेकर हो दोस्तों जानते हैं दूद और खजूर में छीपे हुए राज के बारे में अगर नहीं जानते हैं तो पुरा वीडियो जुरूर देखते रही है दूद और खजूर दोन ही अक्यले ताकत से भरपूर होते हैं इनका शेक तो बहुत ही फाइदा बन होता है इसमें गुलकोस, को साथ में पीने के बहुत सारे फाज़ा होता है जिसे कि इसमें विटामिन B6 होता है जो कि दिमाग को तेज करने मदद करता है जिससे कि हमारी मेमरी बहुत तेज होती है एनेमिय के कमी को दूर करने के लिए और दूद और खजूर को साथ में लें जिससे आरन की कमी दूर दूर होगी जिससे कि एनेमियास हम बस सकते हैं अगर आप जीम जाते हैं तो मसर्ज बिल्डिंग के लिए ये खासा प्रोटीन को प्योग कर सकते हैं मजबूत दात के लिए क्योंकि इसमें फासपॉरस होता है तो दातों को मजबूत बरायर रखता है और मसूड़े के लिए काफी फायदवन होता है अगर हाट से जोड़ी कोई प्रॉलम होती तो इसमें केलोस्टाल बिल्कुल नहीं होता जो कि दिल को हिल्दी बनाकर रखता है और हाट की प्रॉलम को दूर करता है इसमें गुलकुल फ्रॉक्टोस की मातरा काफी अधिक होती है जिससे कि बाड़ी संतुलेते एनरजी मिलती है और कमज़री दूर होती है डायेशन के लिए बहुत फादम होता है इसके पीने से कप्स की दिक्कत दोती है इसके लावा है जॉइंट पेंट अगर दूद और खजुर दोनों में केलिशियम की मातरा अधिक मातरा में होती है जिससे कि कहीने के जॉइंट पेंट या कमर्दात या कोई भी दर्द जोडों का दर्द हमेशे निजात दिला सकता है क्योंकि इसके अंदर केलिशियम और पोटेशियम इसके लावा गुल्कोस फुर्क्टोस के मातर अच्छी खासी होती है इसके लावा खुश्पृत्य उड़ाने के लिए या इसका उपयोग भी क्या था जैसी गुन-गुना तूद्या हलका तक गुन हलका हलका गरम हो जाए उसका उसे निकाल लेजिए और उसे गुन-गुना करके उसे पीजिए इसे रोज नाश्टे में ले सकते हैं और रात को भी ले सकते हैं जो भी बेनेफिशिल आपके लिए रह सकता है दोनों में ही बहुत बेनेफिट फाइडर रहेंगे क्योंकि दोनों के इंदर बहुत फाइदा मिल सकता है दूस्तों एक पार जुरू ट्राय करें क्योंकि दूज और खजूर ये आपको अपने घर में ही मिल सकते हैं कोई बड़ी दिक्कत नहीं लेकि ये एनरजी से भरप आपकार